गणतंत्र दिवस समारोह में देश की सभ्यता, संस्कृति के साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का विजन भी दिखा। इसके साथ ही साथ अगर हम विभिन्न झांकियों की बात करें तो उसमें भी पीएम नरेंद्र Modi के सबका साथ, सबका विकास और आत्मनिर्भर भारत का विजन देखने को मिला। इस दौरान शिक्षा मंत्रालय की झांकी में नई शिक्षा नीति, भारतीय विचार और दर्शन, वैदिक शिक्षा के Nalanda Vishwavidyalaya जैसे वैश्विक गुरुकुल परंपरा आदि के साथ नई तकनीक, रोबोटिक को दर्शाया गया। पीएम Modi भारत की सांस्कृतिक धरोहरों को सजेने के लिए भी प्रतिबद्ध हैं और Nalanda Vishwavidyalaya की ऐतिहासिकता तो पूरी दुनिया में विख्यात है। एक साल पहले बिहार के प्राचीन Nalanda Vishwavidyalaya के भग्नावशेष की खराब होती स्थिति पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को पत्र लिखकर धरोहर को बचाए रखने की अपील की गई थी। प्रधानमंत्री को लिखे इस पत्र के चलते भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय ने जांच टीम का गठन किया। जाहिर है पीएम Modi Nalanda Vishwavidyalaya का पुराना गौरव वापस लौटाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। गणतंत्र दिवस परेड के दौरान Nalanda Vishwavidyalaya की झांकी इस विचार पर बल भी प्रदान करता है। भारतीय उपमहाद्वीप के सबसे प्राचीन Nalanda Vishwavidyalaya का नाम और पहचान पहले से ही जगजाहिर है। विश्व धरोहर का दर्जा मिलने के बाद इसकी प्रतिष्ठा दुनिया में फिर से बढ़ी है। एक समय ऐसा भी था जब ये देश विश्व में शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। भारत में ही दुनिया का पहला आवासीय विश्वविद्यालय खुला था, जिसे हम Nalanda Vishwavidyalaya के नाम से जानते हैं। इस विश्वविद्यालय की स्थापना 450 ईस्वी में हुई थी। Nalanda Vishwavidyalaya प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और विख्यात केंद्र था। सन ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी के आक्रमण के बाद इसे नष्ट कर दिया गया था। कहा जाता है कि आक्रमण के दौरान यहाँ पर आग लगा दी गई थी। उस समय Nalanda Vishwavidyalaya के पुस्तकालय में भी इतनी किताबें थी कि कई सप्ताह तक आग नहीं बुझ पाई थी। इस आक्रमण में यहाँ कार्य करने वाले कई धर्माचार्य और बौद्ध भिक्षुओं को भी मार डाला गया था। मंदिरों में बुद्ध भगवान की सुंदर मूर्तियां स्थापित थी, जो अब नष्ट हो चुकी हैं। देश को उम्मीद है कि पीएम Modi एक बार फिर Nalanda Vishwavidyalaya की भव्यता वापस लौटाएंगे।